हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मॉनसून स्पेशल मूंग दाल भजिया और masala chai की रेसिपी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बोल में मैं यहाँ पर ले रही हूँ 200 ग्राम मूंग की दाल। मूंग की दाल को दो से तीन बार हमें अच्छी तरीके से धो लेना है। मूंग की दाल को धोने के बाद हम इसमें गर्म पानी ऐड करके 15 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। मूंग की दाल अच्छे से फूल चुकी है 15 मिनट में। अब इसे बिना पानी के हमें दरदरा सा पीस लेना है। तो बिना पानी का यूज़ किए मैंने इसे दरदरा सा पीस कर तैयार कर लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने हल्दी, लाल मिर्च और स्वाद के हिसाब से नमक ऐड कर दिया है। इसके बाद डाल देंगे काली मिर्च और garam masala powder. साथ ही मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है साबुत ज़ीरा। इसके बाद मैंने डाल दिया है हरा धनिया और चॉप की हुई curry leaves. इसके बाद ऐड कर देंगे एक टीस्पून दरदरा पिसा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर चावल का आटा और बेसन भी ऐड कर दिया है और बारीक चॉप किया हुआ प्याज भी यहाँ पर हम ऐड कर देंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हमें हाथ के हेल्प से या फिर चम्मच के हेल्प से, जिससे आसानी हो, पकौड़े तैयार कर लेने हैं बनाकर। यहाँ पर मैंने ऑयल गर्म होने के लिए चूल्हे पर चढ़ा दिया है और मीडियम फ्लेम पर ऑयल को हमें गर्म कर लेना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर स्लिट की हुई ग्रीन चिलीज़ को फ्राई कर ले रही हूँ, जो कि पकौड़ों के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। फ्राई हो गया है ये, इसे निकाल लेंगे और इसके बाद हमें पकौड़े फ्राई कर लेने हैं। तो ध्यान रहे, पकौड़ों को हमें मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। मैंने refind ऑयल यूज़ किया है, आप अपनी पसंद का कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। अब जब तक पकौड़े फ्राई हो रहे हैं तब तक हम masala chai तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पर 250 ml दूध लिया है। दूध हल्का सा गर्म कर लेंगे और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे milk powder. Milk powder को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसे मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ हरी इलायची तीन पीस, इसका इसे खोल कर डालना है हमें। अदरक मैंने यहाँ पर डाल दिया है क्रश किया हुआ। इसके बाद यहाँ पर ऐड कर देंगे छोटा सा तेज पत्ता और डाल देंगे यहाँ पर चाय की पत्ती। इसके बाद स्वाद के हिसाब से चीनी भी ऐड कर देंगे। अब इसमें उबाल आने का वेट करते हैं। इधर हमारी पकौड़ियाँ जो है एक तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब इन्हें अच्छे से उलट पुलट कर हर तरफ से एकदम सुनहरा और क्रिस्पी फ्राई कर लेना है। चाय में एक उबाल आने के बाद हम फ्लेम को धीमा कर देंगे और दो से तीन मिनट के लिए धीमे आंच पर ही हमें इसे उबलने देना है ताकि सारे फ्लेवर्स इसमें अच्छे से आ जाएं।
पकौड़े तैयार हो चुके हैं, अब हम इन्हें निकाल लेते हैं और चाय भी हमारी तैयार हो चुकी है। एक बार तेज़ उबाल लाने के बाद इसे हम ऑफ कर देंगे। पकौड़े एकदम क्रिस्पी तैयार हुए हैं और हमारी masala chai भी तैयार हो चुकी है। बनाएं और आप भी इंजॉय करें। बाय, अल्लाह हाफिज़। Thank you for watching.